ब्रिजभूशन के खिलाव पहलवानों की लडाई में अब एक नया मोड आता नजर आ रहा है पुलिस ने अपनी जाच में दावा किया है कि पहलवानों ने जो सबूत दिये वो नाकाफी है यानि जाच में पहलवानों के आरोप कमजोर बताय जा रही है लेकिन पहलवानों का साफ कहना है कि ये सब ब्रिजभूशन को बचाने की साध़िश है क्या है पूरी खबर देखते हैं ये रिपोर्ट मोडी सरकार के खिलाव पहलवानों की लडाई लंबी होने वाली है और इसके लिए पहलवानों ने अपनी कमर कसली है उन्होंने साफ कहा है कि वो ब्रिजभूशन के गिरफतारी करा के ही दम लेंगे वहीं दिल्ली पुलिस ने इस मामले में दावा किया है कि भारतिय कुष्टी संके पुरवध्यक्ष और बिजेपी सांसद ब्रिजभूशन शरण सिंग पर यौन शोषन का आरोप लगाने वाली छे महिला पहलवानों में से चार ने अपने आरोपो की पुष्टी के लिए और वीजवल सबूत मुहिया कराए है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दिल्ली पुलिस की जास में ये बताया जा रहा है कि शिकायत करता ने जो सबूत दिये वो ब्रिजवूशन के खिलाफ उनकी आरोपो को सही साबित नहीं करते है पुलिस ने कहा है कि हमने शिकायत करताओं से कथित घटनाओं की सभी तारिकों और समय को पेश करने के लिए कहा था उन्हें अपने रूमेट्स और उन होटलों का विवरन देने के लिए भी कहा गया था जहां विदेशी टूनामेंट के दोरान पहलवानों के साथ गलत वैभार हुआ था SIT ने इन मामलों में आरोपियों को भी समन जारी कर उन सभी सबूतों को मुहिया कराने को कहा था जो उनके खिलाफ लगाए गए आरोपों का खंडन करते हैं उन्होंने अपने बचाव में कुछ दस्तावेज और विज्वल भी मुहिया कराए हैं इस मामले में अब तक SIT 200 से जादा लोगों से पूष्टाच कर बयान दर्च कर चुकी है पुलिस ने तीन देशों कजाकिस्तान, मंगोलिया और इंडोनेशा की कुछती फेडरेशन को नोटिस भेज़ कर CCTV फूटेज और फोटो देने को कहा है इन देशों में हुई कुछती पर्तियोगीता की दौरान ब्रिजभोशन पर पहलवानों ने आरूप लगाए है वहीं भारती कुछती संके चुनाव 4 जुलाई को होंगी चुनाव के लिए जमू कश्मीर हाई कोट के पूर्व चीफ जस्टिस महेश कुमार मित्तल को रिटर्निंग आफिसर न्यूक्त किया गया है इस बीच पहलवान विनेश फोगाट ने कहा है कि हम 15 जुन को 4 शिट आने का इंतजार कर रही है इसके बाद आंदोलन को लेकर बड़ा एलान करेंगे डीबी लाइफ की रिपोर्ट